कच्चा आम या कैरी से आज एक चटपटा सा चटनी बना के तैयार करेंगे। कैरी का सीजन है, बहुत सारा कच्चा आम मार्केट में मिल रहा है, तो आसानी से इसको हम घर में बना सकते हैं। ये जो चटनी है खाने के लिए जितना चटपटा और स्वादिष्ट है, बनाने के लिए भी आसान है क्योंकि बहुत कम इंग्रेडिएंट्स में बन के तैयार होता है। और इसको हम राइस के साथ हो, चपाती के साथ हो या इडली वगैरह के साथ हो, एक चम्मच साइड में अगर प्लेट का ले लिए और भी जो मेन खाना है वो स्वादिष्ट बन जाता है। आप देख सकते हो इसका कलर भी कितना अच्छा है और खाने के लिए भी टेस्टी है। चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। चटनी बनाने के लिए ये दो आम मैंने ले ली है। आम को पहले से धो के मैंने रखा था। अभी हम इसका छिलका को निकालेंगे। कोई कोई तो छिलके के साथ भी आम को तैयार करते हैं काट के, लेकिन हम इसका छिलका को निकाल के छोटे छोटे टुकड़े में इसको कट करेंगे, फिर चटनी के लिए इसको प्रिपेयर करेंगे। दोनों आम का छिलका निकाल के उसको पीसेस में मैंने कट करके ली है। तो दो आम में से एक प्लेट निकला है ये वाला आम का पीसेस। छोटा वाला ब्लेंडर जार में हम ले लेंगे आम के पीसेस को। इसमें मैंने ले लिया है लहसुन, अदरक और दो हरी मिर्च। आप देख सकते हो एक लहसुन का आधा निकाल के लिया है, दो हरी मिर्च और आधा इंच पीस अदरक को छिलका निकाल के छोटे टुकड़े में कट करके लिया है। ऐसे तो आप अपने मनचाहे मसाला इसमें ऐड कर सकते हो, लेकिन मैं यहाँ ऐड कर रही हूँ धनिया की पत्ता। धनिया के पत्ते को अच्छे से धो के कट करके मैंने रखा था, उसको ले लेंगे और थोड़ा सा पुदीना की पत्ता भी इसके साथ ले लेंगे ताकि जो चटनी है उसका जो फ्लेवर बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगे। और जितनी क्वांटिटी में हम धनिया लेंगे उसका आधा से भी कम हम लेंगे पुदीना को। पुदीना को ज़्यादा नहीं डालेंगे, नहीं तो इसका जो फ्लेवर है स्ट्रांग हो जाएगा। इसको अभी हम ब्लेंड करके ले आएंगे। सारे चीज़ अभी ब्लेंड हो चुका है और इसमें कोई भी दरदरा अंश मैंने नहीं रखा है। इसको पूरा चिकना करके पीस के लाई हूँ। इसमें ब्लेंडिंग के टाइम मैंने टोटल तीन टेबलस्पून पानी का यूज़ किया था। एक कटोरी में ले लेंगे चटनी को। इसे तो आप अपनी मनचाही मसाला इसमें डाल सकते हो, लेकिन कम मसाला में इसको बना के तैयार करेंगे, इसलिए मैं ले रही हूँ पहले तो शक्कर, एक टेबलस्पून शक्कर ले लेंगे ताकि ये जो खट्टा वाला आम है उसका टेस्ट थोड़ा सा मीठा हो जाए और अच्छा लगे। वन फोर टी स्पून नमक ले लेंगे, हाफ टी स्पून ले लेंगे भुना हुआ जीरा पाउडर। सारे चीज़ को अच्छे से मिला देंगे। ऐसे तो आप इसमें से शक्कर को स्किप कर सकते हो, लेकिन शक्कर डालने से थोड़ा सा खट्टा मीठा टेस्ट जो आता है, चटनी का स्वाद और भी बढ़ जाता है, इसलिए मैंने थोड़ा सा शक्कर यहाँ ऐड किया है। इसको तो हमने सिंपल तरीके से बना दिया, लेकिन नॉर्मल चटनी वगैरह में जिस तरीके से हम तड़का डालते हैं, आप चाहे तो इसके ऊपर तड़का भी डाल सकते हो। अभी हमारा आम की चटनी बन के तैयार है। आपने देखा दो आम से हमने बनाए और एक बड़ा सा कटोरी में एक कटोरी चटनी बन के तैयार हो गया है और कितनी आसानी से हमने इसको बनाए।
अगर आप इसमें हींग वगैरह का तड़का देते हो तो इसका टेस्ट और थोड़ा अलग होगा, लेकिन अच्छा भी लगेगा। ये रेसिपी आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करें। रेसिपी के बारे में आपके अनुभव कमेंट सेक्शन में शेयर करें। इस तरीके की बहुत सारे रेसिपी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और राइट साइड में जो बेल का आइकन है उसको क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को ऑन करें, ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूँगी वो आप लोगों के पास नोटिफिकेशन के रूप में पहुँच जाएगा।